Hello friends, welcome back to my YouTube channel Aanand career institute. Friends, now हम देख रहे हैं सूक्ष्मदर्शी की विभेदन क्षमता, resolving power of microscope देख रहे हैं। हमने लास्ट वीडियो में दूरदर्शी की विभेदन क्षमता देखा था और मैंने विभेदन क्षमता और विभेदन सीमा क्या होता है वह भी अच्छे से एक्सप्लेन किया था। सो, अगर आपने वह वीडियो देखा है तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही ईजी होने वाला है, यह आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आने वाला है। सेम वही है, अब हम यहाँ पे सूक्ष्मदर्शी का देख रहे हैं। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। सूक्ष्मदर्शी की विभेदन क्षमता को समझने से पहले आपको मालूम होना चाहिए विभेदन क्षमता होता क्या है। तो विभेदन क्षमता बेसिकली क्या होता है, आप अभी इन सारी चीज़ों में ध्यान न देते हुए केवल मैं जो बोल रहा हूँ उस पर ध्यान दें। जो विभेदन क्षमता होती है, किन्हीं भी दो पास स्थित वस्तुओं को स्पष्ट रूप से देखने की जो क्षमता होती है उसे ही हम विभेदन क्षमता कहते हैं, एक सिंपल और ईजी लैंग्वेज में। तो हम यहाँ पे सूक्ष्मदर्शी की विभेदन क्षमता देख रहे हैं। तो सूक्ष्मदर्शी की विभेदन क्षमता भी इसकी विभेदन सीमा के व्युत्क्रमानुपाती। अब यहाँ पे ये भी पता होना चाहिए आपको विभेदन सीमा क्या होती है। सो विभेदन सीमा क्या होती है, किन्हीं भी दो वस्तुओं के अलग अलग होने की वह सीमा जब वह हमें अलग अलग दिखाई देती है। ये सारी मैंने कंडीशंस लास्ट वीडियो में जब दूरदर्शी को एक्सप्लेन किया था तब भी आपको बताया हुआ था। मैं एक बार फिर से आपको बता देता हूँ। वो यहाँ पे देखिए, अगर हम मानते हैं ये पास पास स्थित दो वस्तु हैं, तो जब हम इन्हें जितना दूर पास से मतलब कितना अलग अलग स्पष्ट देख पा रहे हैं, अगर हम इससे अधिक पास इन दोनों को करते हैं तो क्या हम इन्हें सेपरेट देख पाएंगे? हमें पता ही नहीं चलेगा कि ये दोनों वस्तुएं कहाँ से अलग हो रही है अगर वो इस तरह से मिल जाएं तो। तो यहाँ हम इन्हें सेपरेट नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन यहाँ पर हम इन्हें सेपरेट कर पा रहे हैं। तो पास स्थित वस्तुएं जिन जब तक हम उन्हें सेपरेट देख पाते हैं वह होती है विभेदन सीमा। सो जो विभेदन सीमा अगर आप क्लियर है तो विभेदन सीमा का व्युत्क्रम ही विभेदन क्षमता होता है। विभेदन क्षमता का सूत्र क्या होता है, वन अपॉन विभेदन सीमा। सो विभेदन सीमा का व्युत्क्रम विभेदन क्षमता कहलाता है। सूक्ष्मदर्शी की विभेदन क्षमता भी इसकी विभेदन सीमा के व्युत्क्रमानुपाती व्युत्क्रम होता है, व्युत्क्रम द्वारा ज्ञात किया जाता है। ठीक इसी प्रकार हमने दूरदर्शी का देखा था, इसलिए यहाँ पे we word का यूज़ किया गया है। अब हम यहाँ पे सेकंड देखिए, सूक्ष्मदर्शी का उपयोग पास स्थित वस्तुओं को देखने के लिए किया जाता है। हाँ, आपको मालूम है कि जो सूक्ष्मदर्शी का उपयोग बेसिकली हम करते क्या हैं, तो पास स्थित सूक्ष्म वस्तुओं को देखने के लिए हम सूक्ष्मदर्शी का यूज़ करते हैं। अब सूक्ष्मदर्शी की विभेदन क्षमता की हम डेफिनेशन देख लेते हैं। अब आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आने वाली है। सूक्ष्मदर्शी की विभेदन सीमा पास स्थित दो समीपस्थ वस्तुओं के बीच की वह न्यूनतम दूरी होती है जबकि उन वस्तुओं के सूक्ष्मदर्शी द्वारा बने प्रतिबिंब ठीक विभेदित होते हैं। मतलब हमने हमें पता है अगर विभेदन सीमा क्या है। विभेदन सीमा अभी मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है कि पास स्थित वस्तुएं जिन्हें हम सेपरेट करके देख पाते हैं, जब तक वह मतलब बिल्कुल समीपस्थ वस्तु जब तक हम उन्हें सेपरेट करके देख पा रहे हैं, उस सीमा को ही हम विभेदन क्षमता कहते हैं।
वही यहाँ पे लिखा हुआ है कि सूक्ष्मदर्शी की विभेदन सीमा पास स्थित दो समीपस्थ वस्तुओं के बीच की वह न्यूनतम दूरी हो है, जबकि उन वस्तुओं के सूक्ष्मदर्शी द्वारा बने प्रतिबिंब ठीक विभेदित होते हैं। यह दूरी जितनी कम होती है सूक्ष्मदर्शी की विभेदन क्षमता उतनी ही अधिक होती है। अगर जैसे कि हम एग्जाम्पल के लिए दो वस्तुएं लें तो यह जो दो वस्तुएं हैं यह एक दूसरे से पास स्थित हैं, लेकिन यह थोड़ी और पास हो सकती हैं, तो हमने और पास कर दिया, यह और पास हो सकती हैं, लेकिन एक ऐसी सीमा जब जिससे और पास करने पर हम इसका विभेदन नहीं कर सकते, तो इस कंडीशन में हम इसमें विभेदित नहीं कर पा रहे कि फर्स्ट कहाँ से स्टार्ट है और सेकंड कहाँ से स्टार्ट है, लेकिन हम इसमें विभेद कर पा रहे हैं कि यहाँ से हमारी फर्स्ट की सीमा और यहाँ से हमारी सेकंड की सीमा है। तो वही यहाँ पे बोला गया है कि सूक्ष्मदर्शी द्वारा दो समीपस्थ वस्तुओं को स्पष्ट देखने की क्षमता, जबकि वह हमें सूक्ष्मदर्शी द्वारा अलग अलग दिखाई दी, जब तक वह हमें अलग अलग दिखाई देती है। यह डिस्टेंस जितनी कम होती है सूक्ष्मदर्शी की विभेदन क्षमता उतनी ही अधिक होती है। यहाँ पे आप इस डायग्राम को देखकर समझेंगे। यहाँ पर देखिए सूक्ष्मदर्शी की यह इंटरनल संरचना है। यहाँ पर दो समीपस्थ वस्तुओं को हम सूक्ष्मदर्शी की विभेदन क्षमता ज्ञात करने के लिए दो समीपस्थ वस्तुएं रख रहे हैं, फिर इनके बीच जो रिफ्लेक्शन चित्र हमारा यहाँ जो बन रहा है उनकी इंटेंसिटी हम देखेंगे और इसकी विभेदन क्षमता का सूत्र फॉर्मेशन हम करेंगे। यहाँ जो है सूक्ष्मदर्शी का फिजिकल डायग्राम नहीं है, यह रिफ्लेक्शन डायग्राम है कि किस तरह से प्रतिबिंब फॉर्मेशन होता है सूक्ष्मदर्शी के अंदर। तो यहाँ पे वही चित्र बताया गया कि सूक्ष्मदर्शी द्वारा दो पास स्थित वस्तुएं पी व क्यू के प्रतिबिंबों का बनना। अब हम देखते हैं व्याख्या, जिससे कि आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आने वाला है। यहाँ पर हमारा जो चित्र है उसमें प्रतिबिंबों का फॉर्मेशन किस प्रकार से हुआ है वही यहाँ पे हम एक्सप्लेन कर रहे हैं। देखिए हमने यहाँ पे सूक्ष्मदर्शी में आपको मालूम है कि एक अभिदर्शक लेंस होता है और एक नेत्र लेंस होता है। तो यहाँ पे अभिदर्शक लेंस ए भी लिया हुआ है, जिसके सामने हम दो पास स्थित वस्तुओं सूक्ष्मदर्शी के द्वारा हम क्या देखते हैं, दो पास स्थित वस्तुओं को देखते हैं। सो यहाँ पे दो पास स्थित वस्तुओं समीपस्थ वस्तुओं को लिया हुआ है, जिसका हमने नाम दे दिया है पी और एक का नाम दे दिया है क्यू, जिनके अभिदर्शक का द्वारा जिनमें जिनमें जो है अभिदर्शक लेंस की ओर बाहर रखे हैं। सो इसमें अभिदर्शक के द्वारा क्या बनता है, प्रतिबिंब फॉर्मेशन होता है। तो इनका जो प्रतिबिंब बनेगा, एक का प्रतिबिंब पी का प्रतिबिंब पी डैश पे बनेगा एंड क्यू डैश जो हम क्यू जो हमारी वस्तु है उसका प्रतिबिंब क्यू डैश पे बनेगा। वास्तव में ये प्रतिबिंब वृत्तीय द्वारक पर फ्राउनहोफर विवर्तन के फलस्वरूप प्राप्त होते हैं, प्राप्त उच्चिष्ट हैं। क्या आपको फ्रॉनहोफर विवर्तन के बारे में नॉलेज है? अगर आपको फ्रॉनहोफर विवर्तन के बारे में नॉलेज नहीं है तो आप मेरी privious videos में जाकर देख सकते हैं। मैंने bsc second year के नाम से जो प्लेलिस्ट अरेंज करके रखी हुई है उसमें मैंने इन सारे टॉपिक बाई टॉपिक को यूनिट वाइज यूनिट एक्सप्लेन किया हुआ है। इसमें यूनिट थर्ड में मैंने फ्रॉनहोफर विवर्तन को एक्सप्लेन किया हुआ है। अभी हमारी थर्ड यूनिट ही चल रही है। सो आपको फ्रॉनहोफर विवर्तन क्लियर नहीं है तो आप मेरी वीडियो के प्लेलिस्ट में जाकर जरूर देखें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं लिंक दे दूंगा। फ्रॉनहोफर विवर्तन की अर्धकाल जोन विधि जो है उससे समझिएगा तो आपको बहुत ही अच्छे समझ में आ जाएगा।
आप चित्र में देखिए, आपको बहुत ही अच्छे समझ में आने वाला है। यहाँ पे हमने हमारा सूक्ष्मदर्शी की आंतरिक संरचना बनाई हुई है। यहाँ पे ए भी एक अभिदृश्यक है जिसमें समीपस्थ वस्तुएं हमने ली हुई है पी और क्यू। इनका प्रतिबिंब बन रहा है अभिदृश्यक के द्वारा। यहाँ से जो मैंने डबल क्रॉस जिसमें लगाया है, यह क्यू बिंदु की निकलने से निकलने वाली किरणों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और जो वन क्रॉस एरो का निशान आपको दिख रहा है वह पी बिंदु से निकलने वाली किरणों का प्रदर्शित कर रहा है। सो यहाँ पे देखिए क्यू से किरणें निकली एंड वह अपवर्तन के पश्चात क्यू की डैश में यहाँ पे आई, एक और निकली एंड यहाँ यहाँ से अपवर्तित होकर इस पॉइंट में मिली। तो यहाँ से हमें क्या प्राप्त हुआ, इसका प्रतिबिंब फॉर्मेशन हुआ। अब यहाँ पे फ्रेनल हॉपर विवर्तन से क्या हो रहा है, प्रतिबिंब फॉर्मेशन हो रहा है। तो यहाँ पर जब हमें इनसे देखेंगे तो यहाँ पे प्रतिबिंब चित्र प्राप्त होगा, यहाँ पे इंटेंसिटी हाईएस्ट रहेगी। तो प्रतिबिंब जो फ्रॉनहोफर विवर्तन है वह विवर्तन को ही रिप्रेजेंट करता है बेसिकली कि प्रकाश की इंटेंसिटी किस कंडीशन में, किस पोजीशन में अधिकतम होगी, यह हमें बताता है। सो यहाँ पर इंटेंसिटी अधिक होगी, इसलिए यह डायग्राम आप देखिए, यहाँ यह काई का डायग्राम है इंटेंसिटी का। जो तरंगे हैं काई में संचरित होती हैं, जो तरंगे होती हैं वह इस फॉर्मेशन में चलती है, श्रृंग और गर्त के रूप में चलती हैं। तो वह श्रृंग और गर्त बनाते हुए चलती हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, टॉप, यहाँ पे जो एनर्जी होती है तरंग की वह हाईएस्ट होती है और यहाँ पे जो होती है एनर्जी लोएस्ट होती है, कम होती है या फिर शून्य हो जाती है, शून्य होती है, लोएस्ट होती है। सो जो हमारा विवर्तन चित्र है, प्रतिबिंब चित्र हमें यहाँ पे मिलता है। तो इस कंडीशन में टॉप में हम इंटेंसिटी अधिकतम होती है और इस कंडीशन में जो इंटेंसिटी है वह शून्य होती है। इस कंडीशन में इंटेंसिटी शून्य होती है। अब देखिए इस इसी प्रकार ये पीवी फॉर्मे पी डैश का फॉर्मेशन हुआ और जो पी डैश है इसकी इंटेंसिटी यहाँ पर अधिक है, यहाँ पे इसकी इंटेंसिटी शून्य है, यहाँ पे इसकी इंटेंसिटी शून्य है। फ्रॉनहोफर विवर्तन में यही कहा गया है कि कोई भी जो प्रतिबिंब चित्र है, हम दो समीपस्थ वस्तुओं को देख रहे हैं या हम दो दूर स्थित वस्तुओं को देख रहे हैं, हम उन्हें तब ही सेपरेट करके देख पाएंगे, मतलब स्पष्ट रूप से अलग अलग देख पाएंगे जब एक वस्तु का अगर हम विवर्तन को समझें तो एक वस्तु की जो जो हमारा मतलब इस वस्तु का फॉर्मेशन यहाँ पर हो रहा है और इस वस्तु की तरंगें यहाँ चल रही हैं। यहाँ पे क्या है, तरंगों के रूप में संचरण हो रहा है, प्रकाश किरणों का संचरण हो रहा है। सो यहाँ इंटेंसिटी सभी की अलग अलग है, अलग अलग तरंगों की अलग अलग इंटेंसिटी है। तो हम इन्हें कब स्पष्ट रूप से देख पाएंगे। अब देखिए यहाँ पे पी की इंटेंसिटी यहाँ पे आ रही है और क्यू की इंटेंसिटी यहाँ पे आ रही है। हम और वस्तुएं ले लें तो और यहाँ पे इंटेंसिटी अलग अलग सभी की आएगी। तो हम कोई दो वस्तु को यहाँ पे हम अध्ययन की दृष्टि से ले रहे हैं, इसलिए हमने केवल दो वस्तुओं को लिया हुआ है। यहाँ पे आप देखिए इसके लोएस्ट पॉइंट पे और इसके लोएस्ट पॉइंट पे जो है इस बिंदु के द्वारा जो क्यू वस्तु है हमारा उसका प्रतिबिंब का फॉर्मेशन हो रहा है इसके लोएस्ट पे। अब जो हमारा प्रतिबिंब पी है इसका हाईएस्ट पॉइंट यहाँ है और इसका लोएस्ट पॉइंट यहाँ है, मतलब प्रकाश की तीव्रता यहाँ पर अधिकतम है और यहाँ पर कम है, शून्य है। तो शून्य पर जहाँ पे पी की की इंटेंसिटी शून्य है वहाँ पर क्यू की इंटेंसिटी क्या है, हाईएस्ट है, और जहाँ पर क्यू की इंटेंसिटी हाईएस्ट है वहाँ पर पी की इंटेंसिटी क्या है, लोएस्ट है, शून्य है। यहाँ पे पी खत्म की इंटेंसिटी खत्म हो रही है और यहाँ पे क्यू की इंटेंसिटी बढ़ रही है। सो यही फ्रॉनहोफर फ्रेनल का विवर्तन सिद्धांत है, विवर्तन चित्र है। क्योंकि क्या है विवर्तन में, विवर्तन चित्र आप कभी भी देखना इस प्रकार से फॉर्म होता है।
जैसे जैसे हम दूर जाते जाते हैं जो हमारी तीव्रता है वो कम होती जाती है। सो, यहाँ पे सेंट्रल में हमें अधिकतम तीव्रता प्राप्त होती है, तो वही यहाँ पे सेंट्रल में हमें अधिकतम तीव्रता प्राप्त हो जाएगी। जैसे जैसे दूर जाते जाएंगे वस्तु की प्रतिबिंब की तीव्रता जो है घटती जाएगी, तो वही यहाँ पर हुआ है। एंड फ्रेनेल ने वही बताया कि जब दूसरी वस्तु मतलब एक वस्तु का प्रतिबिंब हाईएस्ट पॉइंट पे जहाँ पे प्रतिबिंब की तीव्रता अधिकतम होती है, दूसरी वस्तु की प्रतिबिंब का लोएस्ट वहाँ पर होना चाहिए, मतलब उसकी तीव्रता शून्य होनी चाहिए, और दूसरे की इंटेंसिटी अधिकतम होगी तो इसकी इंटेंसिटी लो होनी चाहिए। जब इस प्रकार से कंडीशन आएगी तभी हम उसे सेपरेट देख पाएंगे। सो वही यहाँ पे वो कहा गया है, वास्तव में ये प्रतिबिंब वृत्तीय द्वारक पर फ्रेनहॉपर विवर्तन के फलस्वरूप प्राप्त उच्चिष्ट हैं। हम इस इस ही सेंटेंस को और अच्छे से यहाँ पे समझ सकते हैं। माना हमने वस्तु P व Q द्वारा सूक्ष्मदर्शी के अभिदृश्यक पर आंतरिक कोण, जो हमारा P और Q वस्तु है जिसे हमने अभिदृश्यक की ओर लिया हुआ है, इन P और Q वस्तु द्वारा जो आंतरिक कोण कितना है, थीटा है, हम यहाँ मानते हैं। अगर आप यहाँ पे चित्र में देखेंगे तो देखिए P और Q वस्तु द्वारा आंतरिक कोण यहाँ पे थीटा माना हुआ है। सो सीमांत विभेदन की रेले की कसौटी के अनुसार, रेले की कसौटी भी मैंने पिछले वीडियोस में एक्सप्लेन किया हुआ है, सो आप जाकर जरूर देख लेंगे। प्रतिबिंब पी डैश पी डैश पर निम्नस्थ बिंदु क्यू डैश पर तथा जो प्रतिबिंब हमारा पी डैश है उसका जो निम्नस्थ आ रहा है, जैसे कि मैंने बताया था इंटेंसिटी, उसमें प्रतिबिंब क्यू डैश का हाईएस्ट आ रहा है एंड प्रतिबिंब क्यू डैश बिंदु का निम्नस्थ पर प्रतिबिंब पी डैश पर होना चाहिए। जैसे कि मैंने यहाँ पे आपको फ्रॉनहोफर विवर्तन को एक्सप्लेन करने के लिए बताया हुआ था, हम इन्हें कब सेपरेट देख पाएंगे, जो प्रतिबिंब पी डैश की इंटेंसिटी है इसके लोएस्ट पे हमें क्यू की हाईएस्ट इंटेंसिटी प्राप्त होनी चाहिए एंड क्यू डैश की हाईएस्ट इंटेंसिटी पर हमें पी डैश की लोएस्ट इंटेंसिटी प्राप्त होनी चाहिए। देखिए यहाँ पे लो इसकी है तो यहाँ पे इसकी लो, क्यू की अगर यहाँ पे लो है तो यहाँ पी की हाईएस्ट है, यहाँ पे अगर पी की लो है तो यहाँ क्यू की हाईएस्ट है, इस प्रकार। तो वही यहाँ पे बोला गया है कि प्रतिबिंब P1 का निम्नस्थ Q1 पर तथा प्रतिबिंब Q1 Q डैश का बिंदु का निम्नस्थ जो है P डैश पर होना चाहिए। दूसरे शब्दों में हम इसे इस प्रकार भी बोल सकते हैं, यदि प्रत्येक मुख्य उच्चस्थ का कोणीय अर्ध चौड़ाई जो हमारी फाई आ रही है वह थीटा के इक्वल होनी चाहिए। जो कोणीय अर्ध चौड़ाई क्या होती है, हाईएस्ट इंटेंसिटी से लास्ट की इंटेंसिटी तक की जो डिस्टेंस है, यहाँ इसकी कोणीय चौड़ाई कहलाती है। तो यह जो कोणीय चौड़ाई है वह थीटा के अगर इक्वल आएगी, थीटा की अगर इक्वल आएगी तो स्पष्ट है कि अगर यह इक्वल आएगी तो पी डैश की हाईएस्ट इंटेंसिटी पर क्यू डैश की लोएस्ट इंटेंसिटी प्राप्त होगी और क्यू डैश की लोएस्ट इंटेंसिटी पर पी डैश की हाईएस्ट इंटेंसिटी प्राप्त होगी। यह क्लियर हो जाएगा। सो, अगर हम देखें यदि वस्तु P का मुख्य उच्चिष्ट पी डैश पर हो तो क्या होगा, हम चित्र से यहाँ पे ले रहे हैं P A plus A P dash कर लेंगे और फिर हम अगर दूसरी किरण में देखें तो यहाँ क्या हो जाएगा, P B plus P B dash हो जाएगा। यहाँ चित्र में आप देखिए, अगर हम पी डे प्रतिबिंब पी डैश पर हाईएस्ट इंटेंसिटी की अगर गणना कर रहे हैं, मुख्य उच्चिष्ट कैसे आ रहा है, तो हम अगर कैलकुलेशन इसका करें तो हम इस किरण से लेंगे P A plus A P dash हो जाएगा। फिर हम अगर इस किरण में बात करें तो यहाँ क्या हो जाएगा, P B plus B P dash. इसी प्रकार जब हम क्यू का लेंगे तो क्यू का इंटेंसिटी के लिए करेंगे Q A plus Q A dash.
Q B plus Q B dash. So वही यहाँ पे क्या हुआ है, P A plus A P dash is equal to P B plus B P dash. इसे हमने इक्वेशन फर्स्ट दे दिया। इसी प्रकार क्यू की इंटेंसिटी मुख्य उच्चिष्ट के लिए हमने क्यू डैश पर इसका मुख्य उच्चिष्ट आ रहा है, प्रतिबिंब चित्र हमें प्राप्त हो रहा है, तो इसके लिए भी हमने किरण का फॉर्मेशन चित्र के अनुसार कर लिया है। Q A plus A Q dash is equal to Q B plus B Q dash, यह इक्वेशन सेकंड दे दी है। आप प्रतिबिंब पर देखिए, आप प्रतिबिंब पी डैश के प्रथम निम्नस्थ को बिंदु क्यू डैश पर होने के लिए आवश्यक है कि वस्तु पी से प्रथम निम्नस्थ क्यू डैश पर ए तथा बी से पहुंचने वाली प्रकाश तरंगों के मार्ग में अंतर लैम्डा के बराबर हो। यह चित्र सिर्फ मैंने आपको समझने के लिए बनाया हुआ है। सो देखिए यहाँ पर इंटेंसिटी विवर्तन चित्र जब आप देखते हैं किसी भी वस्तु चित्र का प्रतिबिंब चित्र किस प्रकार से फॉर्म हो रहा है, तो यहाँ पर पीक पे आपको हाईएस्ट इंटेंसिटी प्राप्त होती है, मतलब यहाँ पे प्रकाश की तीव्रता क्या होती है, अधिकतम होती है। फिर जिस प्रकार आप दूर जाते जाते हैं या इंटेंसिटी कम होती जाती है, फिर यहाँ थोड़ी कम होती है, यहाँ और भी कम होती है और फिर यहाँ पे सबसे कम हो जाती है। यहाँ पे इंटेंसिटी क्या होती है, शून्य होती है। यहाँ पे इंटेंसिटी थोड़ी कम होती है लेकिन यहाँ पर शून्य होती है। देखो तरंगे क्या होती हैं, श्रृंग और गर्त के रूप में चलती हैं। यहाँ इंटेंसिटी अधिक होती है और यहाँ इंटेंसिटी शून्य होती है, यहाँ इंटेंसिटी अधिक होती है, यहाँ इंटेंसिटी शून्य होती है। लेकिन जब विवर्तन चित्र हम देखते हैं तो हमें वस्तु पर बीच में देखिए आप कभी भी लेज़र का यूज़ करिएगा और उसमें स्लिट मतलब कागज़ में एक छोटा सा कट लगा के उसको उसमें लाइट जब आप डालकर देखेंगे तो आप अगर उसे पर्दे में देखें या दीवार में देखें, जहाँ पे भी देखें, आपको पीक में क्या है इंटेंसिटी अधिकतम प्राप्त होगी और जैसे जैसे आप वस्तु से दूर जाते जाएंगे आपकी इंटेंसिटी क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। तो वही यहाँ पे हमको इस प्रकार से विवर्तन चित्र प्राप्त हो रहा है। तो उसने क्या बोला है कि प्रथम मिनिमा और सेकंड मिनिमा, इसलिए मैंने आपको ये सब बताया हुआ है। तो देखिए यहाँ पे प्रथम निम्नस्थ और प्रथम उच्चस्थ और क्या होगा यहाँ पर, तो प्रथम निम्नस्थ क्या होता है, यहाँ पर इस वस्तु का प्रथम निम्नस्थ ये होगा, इसका क्या होगा, प्रथम निम्नस्थ यह होगा। अब यहाँ पर देखिए इसका प्रथम निम्नस्थ यह होगा। तो अगर हम एक और यहाँ पे इंटेंसिटी हमने फॉर्म की, क्योंकि हमने तो यहाँ पे दो चित्र लिए हुए हैं और जो रेले का नियम है उसके अनुसार क्या है कि इस वस्तु को और इस वस्तु को तभी हम स्पष्ट रूप से देख पाएंगे जब तरंगे की अगर हम बात करें तो एक की जो तरंगे की उच्चिष्ट वैल्यू है और एक तरंगे की जो निम्नस्थ वैल्यू है, इसकी उच्चिष्ट वैल्यू पर इसके प्रथम निम्नस्थ की वैल्यू आनी चाहिए और इसके प्रथम निम्नस्थ मतलब निम्नस्थ पर, सो यह इसका प्रथम निम्नस्थ कहलाएगा और यह इसका द्वितीय निम्नस्थ कहलाएगा। तो अगर हम इसको क्यू नाम दे दें और इसको पी नाम दे दें तो क्यू का निम्नस्थ आप देखिए प्रथम निम्नस्थ पी डैश के पी डैश पे पी पर बन रहा है एंड आप देखेंगे पी पी के प्रथम निम्नस्थ पर, प्रथम निम्नस्थ इसका अगर यहाँ आ रहा है तो इसका हाई इंटेंसिटी बन रही है। तो यही यहाँ पे बताने के लिए मैंने आपको सो वही यहाँ पे बोला गया था, उसी को मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है। प्रतिबिंब पी डैश के प्रथम निम्नस्थ को क्यू डैश पर होने के लिए आवश्यक है कि वस्तु P से प्रथम निम्नस्थ क्यू डैश पर A तथा B से पहुंचने वाली प्रकाश तरंगों के मार्ग में अंतर लैम्डा होना चाहिए। अगर इनका तरंग अंतर लैम्डा हो जाए तो यहाँ क्या हो जाएंगी, बराबर हो जाएंगी। तो हमने इस इक्वेशन तरंग अंतर लैम्डा के लिए माइनस लैम्डा कर दिए, तो इक्वेशन जो फर्स्ट एंड सेकेंड है उसी से हुआ है यहाँ P A plus A Q dash is equal to P V plus V Q dash minus lambda कर दिया, इसे इक्वेशन थ्री दे दिया। अब इक्वेशन सेकंड एंड थर्ड से इक्वेशन सेकंड और थर्ड को क्या किया, आपस में घटा दिया। घटाने के बाद हमको यह इक्वेशन प्राप्त हुई Q A minus P A is equal to Q B minus P B प्राप्त होगा और जो लैम्डा है वह पॉजिटिव हो जाएगा, क्योंकि जब हम इक्वेशन सेकंड से इक्वेशन थर्ड को घटाएंगे तो यहाँ पे माइनस का अंदर मल्टीप्लाई होगा, तो यहाँ माइनस पी बी हो जाएगा, तो minus P B and minus Q B dash होगा जो कि इससे घट जाएगा, लेकिन यहाँ पॉजिटिव हो जाएगा, इसलिए वह पॉजिटिव में आ रहा है इक्वेशन फोर में। हमने इसे इक्वेशन फोर दे दिया है। अब यदि सूक्ष्मदर्शी के अभिदृश्यक द्वारा जो वस्तु P पर आंतरित कोण है, क्या कौन सा जो कोण आंतरित किया जा रहा है वह क्या है, A P, A P V is equal to two alpha है। आप यहाँ चित्र में देखेंगे, देखिए यहाँ हमारा अभिदृश्यक है ए बी, इस पे वस्तु P द्वारा अगर हम कोण आंतरित कोण देखें तो कोण क्या है, ए पी वी बराबर अल्फा हम ले रहे हैं, तो अल्फा और अल्फा अगर हम इसे टू अल्फा मानते हैं तो वस्तु Q पर भी आंतरित कोण लगभग टू अल्फा होगा, क्योंकि दोनों बराबर और समान कोण आंतरित कर रही हैं, क्योंकि दोनों वस्तुएं P व Q अत्यंत समीप भी हैं। यदि वस्तु P तथा Q के बीच न्यूनतम दूरी अगर हम माने x मिनिमम है तब वे ठीक विभेदित कही जाती हैं, और हमें रेले की कंडीशन बिल्कुल क्लियर है यहाँ पर। सो हमने इसको ठीक विभेदित करने के लिए जो हमारा Q A minus P A अगर हम एक दूसरे से घटा दें तो हमें इनके बीच की क्या डिस्टेंस प्राप्त हो जाएंगी कि इनके बीच की न्यूनतम दूरी के, अ, होनी चाहिए, तभी वह ठीक विभेदित कही जाएंगी, और जितनी कम, अ, दूरी होंगी उनके बीच की सूक्ष्मदर्शी की विभेदन क्षमता उतनी ही अधिक होंगी, हमें यहाँ मालूम है। So P B minus Q B हमने किया, इन किरणों को हमने आपस में घटा लिया ताकि हमारा जो है डिस्टेंस पता चल जाए। सो यह लगभग बराबर आती हैं, और हमने x मिनिमम अगर इनकी डिस्टेंस मानी है तो x मिनिमम और इनके बीच आंतरिक कोण हमें मालूम है अल्फा अगर हम लेते हैं तो हम इसका साइन अल्फा कर लेते हैं, तो x मिनिमम साइन अल्फा के इक्वल है इन दोनों की वैल्यू। अगर हम इसे इक्वेशन फाइव दे रहे हैं तो इससे जो हमारा वैल्यू प्राप्त हो रही है Q A minus P V की, जो हमने इक्वेशन को घटा के इक्वेशन फोर बनाई हुई थी उसमें हम वैल्यू पुट कर देंगे। अब जो हमारी इक्वेशन फोर है इसमें हम अब वैल्यू पुट कर देंगे। सो इक्वेशन फोर में अगर हम मान रख रहे हैं तो हमारा मान क्या हो जाएगा, x minimum sine alpha is equal to minus x minimum sine alpha plus lambda. अब आप यहाँ पे देखिए, जब हम इसे इस ओर पक्षांतरित करेंगे तो यहाँ दोनों ऐड हो जाएंगे, तो two x minimum sine alpha is equal to lambda हो जाएगा, एंड यहाँ पे एक्स मिनिमम की वैल्यू क्या प्राप्त हो जाएंगी, x minimum is equal to lambda by, यहाँ पे साइन जो, अ, टू साइन अल्फा जो है अपॉन में आ गया है, तो lambda upon two sine alpha हो जाएगा। इसे इक्वेशन सिक्स दे दिया है। अब आप यहाँ पर देखेंगे समीकरण जो सिक्स है हमारा, व्यंजक की गणना में यहाँ मान लिया गया है कि द्वारक आयताकार है। इस इक्वेशन, अ, में हमने क्या माना है, जो हमारा द्वारक है वह आयताकार है, यह आयताकार द्वारक के लिए आया है। लेकिन हमें मालूम है हमारा जो अभिदृश्यक का द्वारक क्या है, वृत्तीय है, वृत्तीय द्वारक का हमने, अ, उपयोग किया है, तो हम इसे संशोधित करके इसकी वैल्यू को चेंज करेंगे।
आप यहाँ पर देखिए हमारा जो अभिदृश्य का द्वारक है वो क्या है, गोलीय है, और हमने आयताकार के लिए निकाला है, तो हम इसे संशोधित करेंगे। सो इसकी वैल्यू यहाँ पे चेंज होगी, x minimum is equal to one point two two lambda upon two sine alpha हो जाएगी। जब हम टू से इसका भाग सॉल्व करेंगे तो हमारी वैल्यू क्या आएगी, zero point six one lambda upon sine alpha. इसे हमने इक्वेशन सेवन दे दिया है। यदि वस्तुओं द्वारा सूक्ष्मदर्शी के बीच वायु के स्थान पर अपवर्तनांक म्यू का माध्यम भरा जाए भरा है तो आपतित प्रकाश की प्रभावी तरंग दैर्ध्य में चेंजेस तो आएंगे ही आएंगे। अभी हमने माना है कि वायु है, अगर हमारा जो वस्तुएं हैं और सूक्ष्मदर्शी है उसके बीच वायु के स्थान पर अपवर्तनांक माध्यम हो जाए, केवल हमने यहाँ पे वायु सोचा है कि हमारी जो वस्तुएं हैं और जो हमारा विदृश्यक है इसके बीच वायु है। अगर हम यहाँ पे कोई ऐसा माध्यम रख समझ लें कि कोई भी ऐसा माध्यम अपवर्तनांक माध्यम जो कि वायु से उसकी वैल्यू डिफरेंट होगी, साधारण सी बात अगर हम कांच ही समझ लें तो अपवर्तनांक उनका चेंज होता है। सो क्या है, आपतित प्रकाश की प्रभावी तरंग दैर्ध्य भी चेंज हो जाएगी। और आपतित प्रकाश की प्रभावी तरंग दैर्ध्य क्या है, लैम्डा बाय म्यू होगी। तब सूक्ष्मदर्शी की विभेदन सीमा क्या हो जाएगी, एक्स मिनिमम जो कि अभी हमने निकाला हुआ था zero point six one lambda था, हमने साइन अल्फा यहाँ पर रखा हुआ था, मतलब टू साइन अल्फा था हमारी वैल्यू। लेकिन अगर हमने वायु के स्थान पर कोई परावर्तक माध्यम मतलब म्यू अपवर्तनांक का कोई माध्यम रखते हैं तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, टू म्यू साइन अल्फा। तो टू म्यू साइन अल्फा हो जाएगी। इस व्यंजक में राशि जो टू म्यू साइन अल्फा है उसको सूक्ष्मदर्शी का आंकिक द्वारक डी कहते हैं। अब यहाँ पे जो टू म्यू साइन अल्फा है यह सूक्ष्मदर्शी का आंकिक द्वारक कहलाता है, इसे हम डी से रिप्रेजेंट करते हैं। तो यह सूक्ष्मदर्शी की सीमा क्या हो जाएगी, अतः सूक्ष्मदर्शी की विभेदन सीमा x minimum one point two two lambda upon आंकिक द्वारक, यह इसकी वैल्यू आएगी। तो यही है सूक्ष्मदर्शी की विभेदन सीमा जो कि दूरदर्शी की विभेदन सीमा के इक्वल होती है। आई होप यह कैसे आए हैं आपको समझ में आ गया होगा। Thank you for watching my video and to subscribe my channel for more videos and always share with your friend, that's why उनकी भी हेल्प हो जाए।